2011 में जब से बायजूस की शुरुआत हुई है तब से लेके आज तक बायजूस जो है वो इंडिया के ऑनलाइन लर्निंग सेक्टर में एक मार्केट लीडर के तौर पे उभर के आया है। वहीं पे 2020 के लेटर हाफ में जो है बायजूस ने कई सारे नामी गिनामी इन्वेस्टर्स और फर्म से यहाँ पे कई सारा कैपिटल भी रेज किया है, जिसमें आपके मैरी मीकर और यूरी मिलनर शामिल है। इसके बाद जो है दो सेपरेट फंडिंग राउंड्स में जिसको सिल्वर लेक और ब्लैक रॉक ने लीड किया था, उनसे जब बायजूस ने फंड रेज किया तब बायजूस की वैल्यूएशन जो है वो 11 बिलियन डॉलर्स की हो गई थी और आज के टाइम पे बायजूस की जो टोटल वैल्यूएशन है वो 12 बिलियन डॉलर्स की हो गई है। वहीं पे एडटेक space में बायजूस सबसे बड़ा एक्वायरर के तौर पे भी उभर के आया है, जहां पे मैं आपको बता दूं कि उन्होंने जो है 2020 अगस्त में ही WhiteHat Jr के जो कि एक बच्चों के लिए कोडिंग प्लेटफॉर्म है उनको 300 मिलियन डॉलर्स में एक्वायर किया था। वहीं पे अब ये न्यूज़ आ रही है कि बायजूस के K-12 space में उसका जो राइवल है topper, उससे यहाँ पे बातचीत चल रही है और बायजूस जो है बहुत जल्द topper को भी एक्वायर करने वाला है। जिन सोर्सेज को इस डील के बारे में पता है उनका ये कहना है कि इन दोनों कंपनी यानी कि बायजूस और topper के बीच में जो है पिछले दो महीने से बातचीत चल रही है और अब ये जो बातचीत है वो एडवांस स्टेजेस में पहुंच गया है। वहीं पे उन सोर्स ने यह भी बताया कि इन दोनों के बीच में ये जो डील क्लोज होने जा रही है उसकी टोटल वैल्यू 150 मिलियन डॉलर्स की होगी और बहुत जल्द जो है ये दोनों कंपनियां इस डील के बारे में भी रिवील कर देंगी। मैं आपको बता दूं कि बायजूस के लिए ये जो है थर्ड लार्जेस्ट एक्विजिशन होने वाला है, जहां पे इससे पहले बायजूस ने WhiteHat Jr जो कि एक किड्स फोकस्ड कोडिंग प्लेटफॉर्म है उसको 300 मिलियन डॉलर्स में अगस्त 2020 में एक्वायर कर लिया था। उसके बाद फिर इसी साल न्यूज़ आई कि बायजूस ने जो है brick and mortar test preparation company Aakash educational services को भी वन बिलियन डॉलर में एक्वायर कर लिया। और जब ये न्यूज़ हमने आप लोगों को दी थी बहुत लोगों को झटका लगा था, बहुत लोग इस चीज़ को लेके भी कंसर्न थे कि क्या आकाश एजुकेशनल सर्विसेज का भी वही हाल हो जाएगा जो कि WhiteHat Jr का हो चुका है, क्योंकि WhiteHat Jr के साथ भी बहुत सारी दिक्कतें रही हैं, क्योंकि उन्होंने जो है भ्रामक एडवर्टीजमेंट यहाँ पे दिया था, जिसके बाद उनके ऊपर जो है कुछ केसेस भी हुए थे और बाकी सारी चीज़ें थी। WhiteHat Jr से रिलेटेड भी वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगा और जो हमने आकाश एजुकेशनल सर्विसेज के रिगार्डिंग जो वीडियो की थी उसके रिगार्डिंग भी जो वीडियो है आपको आई बटन में मिल जाएगा, तो उसको ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। topper मार्क्स के इस एक्विजिशन के बाद एडटेक space में बायजूस अपना जो पोजीशन है वो और भी पक्का कर लेगा, क्योंकि इस एक्विजिशन के बाद इस एडटेक space में सिर्फ तीन मेजर प्लेयर्स ही रह जाएंगे। पहला है आपका बायजूस, दूसरा है आपका unacademy और तीसरा है आपका vedantu. मैं आपको बता दूं कि मुंबई बेस्ड topper जो है वो एक ऐप बेस्ड अप्रोच अपनाता है एजुकेशन के प्रति, जहां पे वो लोग वीडियो क्लासेस, इसके साथ ही मॉक टेस्ट और लाइव सपोर्ट भी प्रोवाइड करवाते हैं उन स्टूडेंट्स को जो कि यहाँ पे किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में प्रॉब्लम में फंस जाते हैं। वहीं पे अगर topper की माने तो उनका ये कहना है कि आज के टाइम पे उनके प्लेटफॉर्म पे 16 मिलियन स्टूडेंट्स मौजूद है। इसके साथ ही वो अपने जो सर्विसेज है वो इंटरनेशनली भी प्रोवाइड करवाते हैं। वहीं पे topper ने लास्ट ईयर समर में ही अपना कोड ट्यूटोरिंग यूनिट कोडर की भी शुरुआत की थी। वहीं पे आपको ये भी जानने की जरूरत है कि जिशान हयात द्वारा शुरू किया गया topper ने आज तक 96 मिलियन डॉलर्स रेज किए। इसके साथ ही 46 मिलियन डॉलर्स ही उन्होंने लास्ट ईयर जुलाई में सीरीज डी फंडिंग राउंड में डेट और इक्विटी राउंड्स में रेज किए थे। वहीं पे अगर कंपनी के वैल्यूएशन की बात करें तो करंट वैल्यूएशन जो topper की वो तो एग्जैक्टली पता नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि फरवरी 2018 में जब topper ने एक undisclosed amount Access Capital Partners से रेज किए थे तब उनकी जो टोटल वैल्यूएशन थी वो 60 मिलियन डॉलर्स की बताई गई थी। पिछले साल से ही एडटेक space में जितने भी इन्वेस्टर्स हैं उनका स्ट्रॉन्ग इंटरेस्ट रहा है इस edtech space में, जहां पे ऑलमोस्ट जितनी भी कंपनी है स्पेस में उन्होंने सबने जो है यहाँ पे कुछ ना कुछ अमाउंट रेज किया है, जहां पे इसमें आपके topper भी शामिल थी। लेकिन रिसेंटली ही topper जो है किसी भी नए इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने में फेल हो गई है। वहीं पे अगर topper के सीरीज डी फंडिंग राउंड की बात करें तो उसमें फाउंडेशन होल्डिंग्स ने पार्टिसिपेट किया था। इसके साथ ही काइजन प्राइवेट इक्विटी भी इस राउंड में शामिल थी। इसके साथ ही अगर टॉपर्स के इन्वेस्टर्स की मैं बात करूं तो उसमें आपके शामिल है eight road ventures, Helion venture partners, इसके साथ ही एलिवेशन कैपिटल और अल्टेरिया कैपिटल भी मौजूद है। बाकी दोस्तों आप लोग ज़रा हमें कमेंट्स में बताइए, हम आपसे सुनना चाहते हैं आपके क्या थॉट्स हैं इस डील को लेके। आपको लगता है कि आने वाले टाइम में जिस तरीके से बायजूस जो है धड़ाधड़ तरीके से एक्वायर करती जा रही है कंपनीज को, आपको लगता है edtech space में आने वाले टाइम में बायजूस का ही राज होगा या फिर बायजूस के साथ जो बाकी के कॉम्पिटिटर्स हैं वो जो है उनको कड़ी टक्कर दे सकते हैं? और अगर बायजूस नेक्स्ट किसी कंपनी को एक्वायर करेगी तो वो कौन सी कंपनी हो सकती है, आप ज़रा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। बाकी मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और अभी तक अगर चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो ऐसे ही डेली वीडियोस के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिए। मेरा नाम तोहिदुर रहमान है, मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए next big brand को। Thanks for watching.